वाईजु जी का खाल्सा वाईजु जी की फते आज जसी आम मता हेड ग्रंथी साब नो देखे आये हैं पार्टी वल नो जिते फैसले इनने करने हैं गये हैं बर गाड़ी दे गुरु साब दी बियाद भी ते नाल जिडे सादे ओते सिक्ख मारे गए हैं उना दी किलिंग कीत है, 328 रूपा दा मसला है, माफी नामे दा मसला है ते एदी जुम्मेवारी दे उते के के दी जुम्मेवारी है इसका मदी फैसला लिता जाओगा पर असी आज सुचेद कीता है बुर्दी जीवी ते जेडे सिंग सहीवानों ते कटे हुए हैं के जेडा सिख कतल दा केस है जे मैं बरगाडी दे वेच होया सीगा, ओथे आज भी सिखांदा शिकार खेड़े जा रहे हैं, असी मते वेच हेडगरंथी साब नूँ खोरा नूँ बेंती कीती है, अमरीका ते कनेटा ने सपस्ट रूप जे एक ता जेड़ा यादव सीगा, दुझा रौ दा चीफ सामन गोयल, NSA डिरेक्टर जेड़ा कैबनेट लेवल अपॉइंटी है, अजीद दोवाल, ते होन अमिट शाह दा ना एदे चे आ रहे हैं, ना ली प्राइम मिनिस्टर आफिस दा ना आ रहे हैं, जिते कैबनेट दी जॉइंट रिस्पॉंसिबिलिटी हुन दी है, स्मूग कैबनेट दा ना तागेड़ेड किलिंग आफ सिक्स कैनेडा ते अमरीका दे विच सिद्धी उंगल चुकी जा रही है, असी ए सिख प्रती जेड़ा कट करके फैसला लेना है, ओदे विच बेंती कीती है, के नार दी नार अमिच्छा दे उत्ते, नरिंदर मोदी दे उत्ते, अजीत दवाल दे उत्ते, ए जेड़े हेड़ेड़न्ती साथ ते होर ज़दर कठे हो रहे हैं, ओदे उत्ते भी सिख कौम नूँ कोई अवाज देन, पारत ने होन 40 साल होगे 1984 नू हर मंदर साथ दे उत्ते हमला करता, कालतक साथ टाइटेरी करते, 25,000 लाशां ओ समय दियां, ओदा कोई वेरवानी दिता, ओपरेशन वोड रोज चे, टागेटेड किलिंग सिखा दी कीती है, ओदे बाद सेंटर दे सरकार दीन, के पीएस गेल अजीत दोवाल आईवी दा मुखी हुंदा सी, ओना ने हफ़ते सिखा दे मारण दे बने हो इसी के, खालरा साब ने 25,000 लाशां समशान का टाजेक कड़ी है, ओदा भी कोई साड़े जहदार सैमामना ने सवाल जवाब हजेता के चक्या नी है, जित्थे 1984 दी गाल करने है, इनना दिना चेही दिली चे साड़े बीबियां दा बलाद कार कीता गया, बच्चे मारे गे, बंदेया नूँ वड के, साड के, टॉर्चर करके मारे गया, ओदा इस देश ने कोई जवाब दा कुश नी कीता हैगा एच चाड़ी साल दे वेच, होंद चिलड वर के पेंड जे में हर्याने चे सीगे, पूरे पेंड दी पेंड अबादी खतम करती है, पुटादी चे, कानपूर दे वेच, बुखारो चे, चिटी सिंगपुरा चे, मैडलेन ओल प्राइट लिख दी है, के इंडियन इंटेलि पूरा सिखादा पेंड पूरा कश्मीर चे खतम करता, पारद देश चाड़ी सालना वास्ते सिखादी टागटेट किलिंग साठी जेनोसाइड करता आ रहे है, ते ओदे नाल नाल जेनिया सिख संस्थामा है गियां, जे मैं SGPC है, एदी सारी कारजकारी पांक कर रहे है, के म तुसी देख लोग पारद दस जेड़ा पार्लिमन्ट लोग सबा है, ओदा पहली चोण 1922 चे होई, सिख हाउस दी, SGPC दी, 1925 चे बंतर होई, तेन साल बाद चोण होंदे सी, फिर पांच साल बाद जाद लीखते है, उन्नी सो संताली तो लाके आज ताक सिरफ आठ चोणा ह होई है, एए हाउस भी बिलकुल खतम है, 13 साल होगे चोण नी कराय जाद के 5 साल दी बनियाद है, एदा मतलब की कि सिख अपनी वाजी ना चक सकंड, आही हाउस चाहे जिन्ने मर्जी तिनाचे बंढ़ जे, इस सारे बीजेपी को लेपा जड़े हैं, हर एक ने मुती नूम है, टिक है होया, एप हमें आज लड़ दे हैं, पर बीजेपी दे नार एप बना के रख दे हैं, सो असी समझ दे हैं कि जद बीजेपी ही, ए गौवर्मन्ट ही सिखा दी बारले देशां चे शिकार खेड रही है, तो जित्थे ओस समय दी अकाली दल बीजेपी दी सरकार सी, जेडी सुखवीर बादल चलांदा सी, ओस कैबनेट दी भी जोइंट रिस्पोंसिबिलिटी सीगी, ओदे वेच भी बीजेपी दे नमाएंदे सीगे, जाद बरगाडी होया, ओसी तरह आज जोइंट रिस्पोंसिबिलिटी एस कैबनेट दी है, जेडे सिखा नू बार अठाई उनती ती छोटे साहव जादेयां दा शहीदी जोड मिला है, असी सजी पीसी नू बेंती किती है, के सारे सिखा नू चारो कोणेयां तो एक बड़े पदियातरा जलूस दे रूप चे अथे पहुंचना चाईदा है, जिस तरह मुगला ने सिखा दा जेनोसाइड की किता सी, ते साठे बच्चे साहव जादे, साहव जादेयां नू फढ़के और ना दी टागेटेड किलिंग कीती सी, आज भी ओई हाला आता है, पारत मुगल हकोमतों का ट्रोल नहीं नबा रहा, एवी सिखा दे बच्चे फढ़ पढ़के, चाहे संदीप सिंग सिदू है, जाहे सिदू मुसे वाड़ा, एथे दे गैंक्स्टना रही, बार हरदीप सिंग निजर, अफ्तार सिंग खंडा, पाकिस्तान दे बिच पंजवर साब, सारे किते सानू टागेट करके मार रहा हैगा, और आपानू ओ खालसा पंथ दे स्तापत करनाडे दसम पिता दे, खालस लुए हैं, वह खालसा स्तान किने बनाया, बाबा बंदासिंग बादर ने बनाया, पहले खालसे राज़ते आपको कठे होके गैना चाहिदा है, कि असी गुरू गुबिन सिंग महराज दे खालसे आईं, अनना दे लाड़त लेएं, अनना दे नियम ते, जिवें आज कोई राम राज्य कह दे ता उन्हों कोई पबंदी नहीं असी भी अपने दसम पेता दे खालसा पंत दे नौते खालस्तान कह दिये ता असी ओदेनाड मारन जोग नहीं देखो अमिज शानल फोटों और ने दखाई हैं जते दारां दिया हैं आज अमिज शाह दे उत्ते कनेड़ा दे मंतरी ने सिद्धा इल्जाम लाता के अमिज शाह दा हथ हर्दीप सिंग निचर दी किलिंग दे विच हैगा सु मैं समझदाएं के ए जतेदार उस गालते जवा जवाब दे हैं के ओदेनार केडियां मीटिंगा होई हैं की डिसकाशन होई ते आज ओ जित्ते आज शुखवीर बादू दे टिपनी ते अपनी सजा ते अपना डंड देना है ओसी स्थान तो जेड़ा होन दा होम मनिस्टर अमिज शाह तो दा भी पोच गेच जथे दारा करना चाहिदा के तेरे अल्जाम लगें हैं तू जवाब दे शेड़ी मीटिंग हो जारी है लगजा जी कि जसस मिल पाएगा उसका दे हज़े तक मुलावत लजर आ रहे नहीं हैं सकते लगजा नहीं जारी हुआ है कि यह गर चंदा जसे दार होएगा ताहीं जिड़ा पनि कोई लोडनी है मैं महराज दे संबने अरदास करता है कि अनुन मत ते बल जिनना ने फैसला लेना अनुन बक्षण ते ओ छे में पाच्छा दी गदी ते बैठे और ना दे सोच अधीन फैसला लेंड ए अरदास करता है का नितीजे कल पता लग जागा है पंजाब सरकार दे कौट चे बॉल तकरीवन डेड़ साल पहला जिड़ा एलेक्शन कमिशनर है जस्टिस सरों होना ने सुटती सी एना ने अंगेली वर्ती है जद पहली वारी वोटा बनाओन दा समा सीगा मेरकार 7500 दे विच्छों 2500 पटवारी एना कोड़े मजूदा सीगा 5000 पटवारी दी काट सी ते जुम्यवारी पटवारी दी लाती ओस समय जद फसला दा नुकसान हो चो क्या सी फसला मढ़ियां चे जारियां सी गया ते पटवारी दा सब तो बीजी सीजन सी गया ते जेड़े सिखा ने वोटा बनाओन दा यतन करके औना कोड़े पहुंच भ किया ओवी ना मंजूर होई उस तो परंत बड़े लंबे समय ली एना ने फेर कोई साधन नहीं देते पंजाब सरकार ने पंजाब सरकार नो फीर जस्टिस सारों ने कंपेल करके जाद लबीयो मंजूर करा के वोटां बनाओन दा क्या ताहां जाकर वोटां बनियां है यहा आसी समझ दे हैं के ए सेंटर दी सरकार ने लेकी पंजाब सरकार ने लेकी और उदे करके ए चोन नहीं हिते गए और इस तो पिछे जेड़ी ए पारती नियत है के सिख नौजमान कतल करो एना दा जेनोसाइड करो और जेडियां सिख संस्थामा है ओना नू बिलकुल पंग क में करना है कि आपाने एना दा जिड़ा जुमूर्यक तांचा है ओजमा खतम कर देना हैगा ताके सिखी प्रफुलत ना हो सके साड़े तरम चित बदीली आजे और ए मेरा ख्याल पारत सरकारती साजश है तुसी देखो ओन कनेटा दे विच इंडियन कमिशन जेड़ी की इं प्रोट कर रही है जे चोणा दे वेच असी गुर्दवारे चे प्रचार कर ये सानुम बैन है मन है क्योंके तरम निर्पाख ए स्टेट होंदा है गा पर ए मंदरां चे जाके पारत सरकार राजी है कदी मस्ज़चे सुने है के कनेडियन जेडी मिशन है जेडी पारत ता उत अबैस्टर है मस्ज़चे जाके कोई कैम्प लांदी होए किसे गिरजाकर जाके कैम्प लांदी होए सिरत सिरफ हिंदूतर अने जाके क्यों लाया जेडी को मुशा होई है अपनिया सेवामा देन वास्ते ओ स्थान चुनी है एना कोड़े इना पैसा नहीं हैगा कि कोई संजा हॉल्म चुनके उत्थे सद्दा देदें इना कोड़े पैसा नहीं हैगा कि एक किसे संजीत हो आते यह अपने सेड़ी कैंप लाके उत्थे सद्दा देदें जा देना ने चुनके हिंदू मंदर देवेच यह ऑथे जेडी कनेड़ा ने सिद्दा अलजाम राजदूप धिलाया होया से गा और थे सिख केलिंग दा मुद्दा चले होया सी, सिखा ने इंडियन कमिशन दा प्रोटेस्ट कीता है, ओ प्रोटेस्ट दे वेच तू तू मैं मैं होई है, दो तरफी होई है, एक तरफी नहीं होई है, जेड़े ओ उस कम्यूनुटी दे सी होना ने आके सिखा दे किंतु परं नहीं होई, एक बिल्कुल मंदर दी टागेटिंग नहीं होई है, और ना ही सिख करूगा, मैं था नू मसाल देना चाना पी खीवेंट चे, जिते विर्से से मुल्टो है, ने मंदर दे वेचो मूर्तियां कड़ के टोबे चे सुटके कबजा कीता सी, साड़े पार्टी ने स सिम्रिंजीत सिंग्मान ने उत्थे खड़के मूर्तियां कड़ाईयां, मंदर चे जिवेयोना दी रीतरवाजा, दुद नाल तोके वाफस बसाईयां, ते उदा कबजा तुड़ाया, सो सिख कॉम किसे मंदर दे उते हमला करके राजी नहीं है, सुगों, जाद बावरी मस् सिख करना है, जो अमरीका ने और कैनेड़े ने पेशगश रखी है, ओदे वेच्च जेड़ा यादव है, ओदे वेच्च जेड़ा अपना सामग गोयल है, एनने से अजीत दोबाल है, अमिट शाह है, प्राइम मिनिस्टर आफिस है, ते जे अमिट शाह है, ता जॉइंट रिस्पॉंसिबिलिटी कैबनेट दी हुदी है, ओ सारे कैबनेट दी जुम्मेवारी जेड़ा इस जेड़ा है, जुरूर होगा, जुरूर हो इस ते फैसला होना ही होना है, क्योंकि सारा पंजाब जानू है, कि एनना दी सरकार चे पहला ता बेयद भी होई, एनने राम रहीम नूँ माफी नामे देते, गोडी, एनना ने कह के चलाई, जेड़ा चेन ओस है, वो तर रपॉर्टां चे भी निकड़ गया के उत्ते बाद साथ दी गाल होई, होमने स्टना गाल होई, फेर जाके इते गोडियां चली है, वो इस्टाबलिस्ट है, सब वो इनना ने कवरा पी कीता है, कि मैं जेड़ियां गोलियां चाहिए, राइफल दी जेड़ी वे ते ओर राइफल जी गोड़ी निकड़ी होई, जाद सबूत दे कमरें चे पाई सी, ओर गोड़ियां च्रिटा मार के उना नो खतम, राइफलेंग खतम करती, तांके पता ना लगे के डी राइफल चे गोड़ी चली है, यह कौन कर साथ है, सबूत रूम चे कौन जा साथ है यह सरकार होदे नमेंदे पोल्स एही एविडेंस रूम चे जाके इंटर्फियरंस कर साथ है, सो ना के इना ने सिखा नू मार के उनू लुकों किती है, उनने एविडेंस भी बरबाद करता, हरे एक सिख नू पता हैगा, काली दल, एंड, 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 बीजेपी सरकार द स्थान है, गुरू साब अकालतक साथ पहुंचे, के जमीर जगा सकते हैं, के दी नहीं, एक गुरू दे हथ चे, असी आस रख दे हैं, के छे में पादशा दी गदी दे उते, बिलकुल बंदे नू ना पैह हूगा, ना डर हूगा, ओ अपने कोशिश करके दे दूगा, बाक गुरू साब दे बरखला साजे, सिक्क्वाम दे बरखला साजे आज भी चल रही है, के दे रहीं चल रही है, जेडी हमेती पार्टी कैबनेट दे वेच हिस्सादार सी सुभीर बादलनाड, प्रतास सिंग बादलनाड, ओ बीजेपी सी, अज ओ ही बीजेपी होन बार सिखा प्रदान सी जेड़ा एना दा सिए शुकीर बादल दा सतंदर पाल सिंग कोली सी ओदे बर खलाफ मता जेड़ा मैं पिछले दिने प्रेशनू दिता है उदा खलामा किता है उस मते दीन असी बीपी जगीर कोड़े गए सी कि गवार कोड़े गए सिगे ते क्या सिगा के एदे कारवाई करो केंदी मैं बाणदी कारवाई करूंगी और ओधी टर्म खतम होगी ओना दा कोई भी आक्षन नहीं होया क्योंकि ओ सुख्वीर दे बने होई SGPC मेंबर सी जे जे ओ केंदी है के जमीरा मर गया फिर ओदे तजर्बे रही जो मैं देख्या मैं मन सागता होदी काल क्योंकि ओने अपनी मरी हुई जमीर मेरे सामने साबत कि जेड़ी वीबी नूं मिन्नू ब्यान किते के असी बाणदी कारवाई सतिंदर पाल सिंग कोली ते करांगे ते किती नहीं ओधी खुद दी जमीर मरी हुई है कि ओधे साथियां जेड़े अनू विश्वास दा दिन्दे सी जे अनू ओधा तजर्बा हो गया फिर ओधी ते ओधे साथियां दी जमीर दा ओने सही बेर बाद तो लगता है कि विट्सासें बुल्टवा लगातार दास्कारे ने कि जेड़ी वीडियो अचन तक घती जाव जिन्दी पॉरादे लिचकी रहेगा तोहाटी बार्टी था और चारे जिड़े ने वह गडिडियो खड़े किते जाने कि जान एक है जाटे तिन कैंडिडे खड़े हैं सुक्राद सिंग जी इड़बाहितों बोविन सिंग बरनाडे तों देरा बापा नानक तो खड़े किते हैं चब्यवाल चे साथा है नहीं का कैंडिड़ेड असी समझ देया है कि जेड़े चंगे समय चे गुरु साब दे पांत दे नौ ते तुर्दे सीगे आज निराश्ता नाल पांत दा नाहीं छटगे जमीनी छटगे मदान छटगे हैं यह बहुत तेंदी कड़ाली गाल है कि जे किसे नों तंखा लगी होए और वो संगचे विचरना सके वोदे ना विचरन करके तुसी अपने गुरु के पांत नौ बठा दो यह ता बहुत ही तेंदी कड़ाली गाल एना ने कीती है पर सनुमान है आज गुरु के पंथ दे नो ते श्रोमनी काली दल अंबसर जो के काल तक सब ते बंतर करके हमेशा ही सिखा दी गाल करदा आया पंथ दी गाल करदा आया पंजाब दी गाल करदा आया आज ओ गुरु दी सोच दे उते मानस की जाद सबे एक पचानियों सरबात्ता पला गरी कट गुरू का पंथ आज संगती सेवा चे आजे रहें ते मैं हरे एक पंथ दर्दी नू बेंती कर दाएं के जुरूर अपने कैंडिडेट्स बाड़ो जेडे मदान पाजिके छट गे ओना नू मैं सार महा सिंग दी मुकसर दी काल याद करोना है ओ पंथ नू छट के चले गे पर मुड़ के आके ओना ने अपनी जांग लड़ी ते गुरू साब तो मुक्ती पाई ते तुसी आया ना सोचो के जे तुसी ए तंखाईयां करके तुसी बैगेयों पांथ नू थोड़ी लोड़नी थे थोड़ी जुम्यवारी नी महा सिंग बनो उठो और आपनी लड़ा लेकिन अच्छी बाद जिल्दा बादे नारे भी सुन्रूंग ले लगदा तन खाया हूं तो बाद ऐस्ता में नारे किरेने ओप नहीं लड़ने चाहिए ते सार्थ जेड़ी बादल दाल दियां सरकारां लगातर बन दियां आई हैं ओदे विच इना ने बहुत सारे आंदा फैदा कराया है पावे संगता फैदा नहीं होया पर कईयां दा इना ने फैदा कीता है गया ओदे देते हैं मान सब कुछ मिड़े हैगा मैं तो दास रहे हैं यह जित्ते होना नी चाहिदा सी ओथे एना ने अपने फैदे देखके ओ मोड़े हैं ना के जड़ा एना देखते मारा घ्रार लाया होया है ओधी पंत दीन बाई है झाल